हालो बिटिफुल फ्रेंज मैं हूँ आपकी दोस्थ भारती और आज का वीडियो है हमारा रेक्वेस्टेड वीडियो एक्षिल में बस रेक्वेस्ट आई थी कि आपको ग्रूप गेम चाहिए यानि आपके सबी मेंबर्स अराम से बैट के इसको खेल सके एक साथ तो आज की हमारी ग्रूप गेम में आपको ज़्यादा प्रपरेशन भी नहीं करनी है क्योंकि आज की गेम हम खेल रहे हैं इन कार्द के साथ तो आपको जस्ट वन पैक उफ कार्द चाहिए अगर आपके मेंबर्स हैं 10 या 11 मेंबर्स हैं तो आप एक पैक उफ कार्द के साथ खेल सकते हैं लेकिन अगर आपके मेंबर्स हैं 15 या पीज हैं तो उसके अकॉर्डिंग आप डबल ले लिजे ये पैक उफ कार्द और उसीके अकार्डिंग आपको ये हमारे जो कार्द से आपको डिस्रिबूट करने हैं तो अगर आपके जैसे 15-16 मेंबर है तो आप जो हमारे कार्ड्स हैं वो डिवाइड कर लीजिए 6-6 या 7-7 और उसी के रिकार्डिंग आप डिस्ट्रिबूट कीजिएगा यहां पर मैं 11 मेंबर के रिकार्डिंग खिला रही हूँ तो इसमें हमें ना तो किंग की जरूएट पड़ेगी किंग के कार्ड्स भी नहीं लेने हमें जोकर के कार्ड्स भी नहीं चाहिए और हमें एस के कार्ड्स भी नहीं चाहिए क्योंकि आज की हम गेम खेल रहे हैं इन टाइस के साथ तो अब मैं आपको बताती हूँ कि इस गेम को खेलना कैसे है तो सबसे पहले हमने ये जो हमारे कार्ज हैं वो सभी मेंबर को फोर-फोर डिस्टिबूट कर दीने है ये मैं आपको जल्दी जल्दी से डिस्टिबूट करके बताती हूँ कि सभी मेंबर को हमने डिस्टिबूट करने है तो इक कार्ज हमने डिस्टिबूट कर दिये हैं तो अब मैं आपको एक चीज और बताऊं card distribute करने से पहले कि जो हमारे cards हैं वो आप सभी member को distribute करने से पहले इनको range कर लेजे क्योंकि आपके जो cards हैं वो एक member के पास two नहीं आने चाहिए आप देख सकते हूं यहाँ पर एक member को two cards आ गए हैं तो अब हम इसको किसी भी member के साथ जैसे यहाँ पर मैं यह change कर लेते हूं लेकिन आप उस तरह से रखें ताकि किसी member को objection ना हो तो इसलिए हमने सभी cards जो हैं वो different different ही sub members को distribute करने हैं तो अब हम खेलते हैं game को in dice के साथ तो game हमें कैसे खेलना है कि हमें six time just dice को roll on करना है और आपका उसमें से जैसे six time complete हो जाएंगे तो इसमें winner निकलेगा तो winner निकलेगा one भी निकल सकता है two भी निकल सकता है और three भी निकल सकता है three से जादा नहीं होंगे क्योंकि मैंने बहुत बार इसको खेल के देगा क्योंकि मज़े मज़े आ रहा था तो इसमें two या one या three ही निकलते से जादा नहीं होते तो अब मैं आपको बताती हूं कि इस game को आपको कैसे खेलना है तो चलिए सबसे वहले हम dice को roll on करेंगे तो number आया हमारा five तो five के जितने भी card जिस के पास है जिस member के पास है तो वो अपने cards को बाहर निकाल देंगे एक और left शेर रहा है यहाँ पर तो यह हमने आप देख सकते हूं कि हमारे four members है उन्होंने card जो होस्ट को पकड़ा देने है इस तरह से तो four के four cards बाहर आ जाएंगे अब चार member के पास three card जो है वो left रह जाते है अब आया हमारा eight number तो eight number इनके पास भी है इनके पास भी है यह भी एकल जाता है I think eight निकल गया सबके पास तो अभी हमारे eight के सभी cards जो है वो हमारे इसमें आ जाते हैं तो अब हमने two time dice को roll on कर लिया अब हमारी third turn है तो third turn में आ जाता है seven number तो seven number की card सब निकालेंगे अब आप देख सकते हो कि कितने changes आ चुके हैं इनके पास two है इनके पास just one रह जाता है यह two है यह three है यह भी two है और हमारे अभी काफी members है जिनके पास four पढ़ें अब third turn लेते हैं तो third turn में आया six number तो six numbers के card भी हम यहां से निकल जाते हैं यह भी निकल गया इनके पास just one left रह जाता है चलिए अब हमारा आया number seven तो अब मैं आपको बताओं कि हमारी यह fourth turn थी sorry fifth थी one two three four turn हो चुके हैं तो हमारी fifth turn थी तो इसमें seven card जो है वो already निकल चुका है तो यह इनको फायदा हो जाएगा especially four वाले को क्योंकि seven number के जो cards है वो already निकल चुके हैं तो इसलिए यह हम दुबारा से cards नहीं निकलेंगे अब हमारी है turn last तो last turn में number आता है three तो हम जिसके पास है three number के cards वो सब निकल जाएगे इनके पास three है तो अब हमारे यहां पर सब members ने cards को निकल दिया है तो अब मैं आपको बताती हूँ कि इसमें हमारे winner कैसे होंगे तो winner आप देख सकते हो कि इनके पास one है इनके पास भी one है इनके पास भी one ये two ये भी बाहर ये भी बाहर ये three वाले हैं ये two two वाले हैं ये भी बाहर यानि यहां पे आप देख सकते हो कि just one member है जो हमारा left रह जाता है और इसके पास है 4 के 4 कार्ड पूरे के पूरे यानि अब मैंने इनको मिलेगा बंपर प्राइस तो यह हमने खेली है गेम 11 मेंबर के साथ वन पैक आफ कार्ड के साथ तो आप भी इस गेम को ज़रूर खेलिएगा और आप इसे punctuality गेम की तरह भी खेल सकते हैं क्योंकि हमारी गेम बहुत ही फटाफट हो जाती है तो इसको खेलिएगा ज़रूर और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएगा कि आपको में गेम कैसी लगी प्लीज लाइक करें कमेंट करें और प्लीज में जग को सब्सक्राइब ज़रूर करें थैंक यू लव यू आल